नमस्कार दोस्तों, कभी ना कभी आपके दिमाग में ये ख्याल जरूर आया होगा कि इंडिया में क्रिकेट के अलावा दूसरे स्पोर्ट क्यों इतने आगे नहीं बढ़ रहे हैं गाइस। तो इसके बारे में बात करते हैं, एक रीजन उसका सबसे बड़ा है गाइस हमारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स एंड हमारे जो स्पोर्ट फेडरेशन के जो ऑफिशियल होते हैं वो। गाइस किस्सा इसी के रिलेटेड है एंड आप सबने शायद सुना भी है, लेकिन इसके ऊपर क्वेश्चन और इसके ऊपर बात रखनी जरूरी है गाइज। तो जो भी indian football को फॉलो कर रहा है उन्होंने रिसेंट टाइम में एक नाम सुना होगा triman ranvir का, कि जो एक Belgium born and brought up बंदा है, इंडियन ओरिजिन उनके फादर एंड मदर है, जो पिछले 30 सालों से वहां पे बेल्जियम में रह रहे हैं और ये बंदा अपनी सारी फुटबॉल वहां पे बेल्जियम में सीखा है, खेला है और उन्होंने भाई मन बनाया कि मैं इंडियन टीम को रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ। और आप सबको भी पता है कि इंडिया में ड्यूअल सिटीजनशिप ना अलाउ होने के कारण और ओसीआई को हम खेलने नहीं देते नेशनल टीम में, इसीलिए उनके पास एक ही रास्ता था, अगर उनको इंडियन टीम को रिप्रेजेंट करना है तो अपनी बेल्जियम की जो सिटीजनशिप है उसको गंवानी पड़ेगी। तो उन्होंने ये जो अपना टफ डिसीजन है वो बना लिया और वो वहां पे पहुंच गए बेल्जियम की एम्बेसी में और वहां पे उन्होंने जाना कि इंडियन सिटीजनशिप के लिए क्या स्टेप हो सकते हैं। तो जो इंडिया की एम्बेसी बेल्जियम में, उन्होंने बताया कि आप यहाँ पे अप्लाई ना करें, आप इंडिया जाइए और आपका जो नेटिव प्लेस है नावा शहर, वहां पे जाके आप वहां के डीसी के ऑफिस से अगर आप इंडियन सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको काफी ज्यादा फास्ट ट्रैक हो जाएगी आपकी सिटीजनशिप और आपको जो सिटीजनशिप एक साल में या फिर उसके बाद मिलेगी उससे ना होके आपको बहुत जल्द मिल जाएगी। तो triman ranvir और उनके फादर साहब 12 मार्च को इंडिया में आते हैं और यहाँ पे वो नावा शहर डीसी के ऑफिस में जाते हैं। लेकिन आप सबको पता है कि हमारे यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफिस कैसे वर्क करते हैं, 2-3 दिन तो अपॉइंटमेंट ही नहीं मिलती, अगर मिलती है तो भाई साहब हाजिर नहीं होते, साहब हाजिर होते हैं तो भाई बाद में मिलते हैं। तो 3 दिनों के वो जद्दोजहद के बाद डीसी ऑफ नावा शहर उनको मिलते हैं और बताते हैं कि भाई मैं आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता हूँ। जी हाँ गाइस, वो ऐसा बताते हैं और उसके बाद बताते हैं कि भाई आपका एक काम कीजिए कि आप जालंधर में पासपोर्ट ऑफिस है वहां पे चले जाइए। तो वहां से triman ranvir और उनके फादर पासपोर्ट ऑफिस जालंधर जाते हैं। वहां से भी 3-4 घंटे लाइन में लगे रहने के बाद, बल्कि जबकि उनके पास इंडियन एम्बेसी का बेल्जियम का लेटर था रिकमेंडेशन का, वो दिखाने के बावजूद भी भाई लाइन में खड़े रह के सारी प्रोसेस वो होके भाई जब जाते हैं तो सेम रिस्पॉन्स आता है कि हम यहाँ से कुछ नहीं कर सकते, आप होम मिनिस्ट्री की ऑफिस दिल्ली चले जाइए या फिर आप ऑनलाइन उनको कॉन्टेक्ट कर दीजिए। तो भाई वो जाते हैं Delhi embassy of home ministry और वहां पे जाके वहां पे भाई सेम रिस्पॉन्स कि भाई हम यहाँ से कुछ नहीं कर सकते, आप वेबसाइट से ऑनलाइन अप्लाई कीजिए। जब वेबसाइट में गए तो भाई वहां पे कोई वो वेबसाइट का मतलब उस तरह से प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं था और कुछ नहीं हो रहा था वहां से। एंड उनके बाद उन्होंने सही समझा कि भाई AIFF से कांटेक्ट किया जाए कि भाई वो कोई हेल्प कर दे। तो भाई aiff के जो हमारे सेक्रेटरी है या फिर प्रेसिडेंट है, दोनों से रीच आउट करने की कोशिश की, लेकिन वहां से भी same response guys, no there is a no reply from them और कोई असिस्टेंस नहीं। मतलब जो आप रिसेंटली हम सब ने सुना है कि वो यान धंडा का एक किस्सा हुआ और हमारे सेक्रेटरी का यूं पांच मिनट में रिस्पॉन्स आ गया। और जो बंदा एक्चुअली इंडिया में आके अपनी सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर रहा है उसके लिए इन लोगों के पास टाइम नहीं है। तो that's a very very sad reality guys. And अगर हम पर्टिकुलरली indian football में अगर हम फॉरेनर प्लेयर्स की हम बार बार बात करते हैं कि भाई इंडियन ओरिजिन फॉरेन प्लेयर की, हमारे इवन जो नेशनल टीम के कोच है इगोर स्टिमैक, उन्होंने खुद ने बोल रखा है कि मैं इसलिए इंडियन टीम का कोचिंग छोड़ रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ओसीआई कार्ड होल्डर को ये अलाउ नहीं कर रहे, या फिर इंडियन ओरिजिन जो यूरोप में खेल रहे हैं उसको अलाउ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उससे आपकी जो indian football की प्रोग्रेशन है वो उसको आप फास्ट ट्रैक कर सकते हो या फिर आप इमीडिएट इंपैक्ट उसमें डाल सकते हो। लेकिन जब कोई बंदा यहाँ पे आके अपने आप को इंडियन सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर रहा है लेकिन उसके पास उसको असिस्टेंस देने के लिए आपके पास कोई टाइम नहीं है, तो मैं तो यहाँ पे गुजारिश करना चाहूंगा AIFF के सेक्रेटरी एंड प्रेसिडेंट से कि भाई प्लीज आपसे हमें काफी ज्यादा उम्मीदें हैं एंड आपने जो फुटबॉल के चेंज किए छोटे छोटे अभी तक आपके जो इतने छह महीनों में वो काफी इंप्रेसिव है, लेकिन प्लीज इस मैटर में आप लुक इनटू कीजिए और इनको हेल्प जो चाहिए वो दीजिए, इनको प्रॉपर असिस्टेंस दीजिए भाई, क्योंकि इनके फादर साहब भाई एक महीने से यहाँ पे इनके साथ है और 19 साल के बच्चे के साथ, मतलब पेरेंट्स की भी चिंता रहती है कि भाई जो बेल्जियम में रहते हैं और वो अपना काम धंधा छोड़ के वहां पे आए हैं और वो भी तीन चार दिन में वापस जाने वाले हैं। उनको भी मतलब डेफिनेटली कोई भी इंडियन पेरेंट्स को भाई चिंता होगी कि भाई कोई मतलब कोई प्रोग्रेशन ही नहीं हुआ है भाई इंडियन सिटीजनशिप के लिए, भाई एक महीने से वो इधर है और उन, उसके लिए उसकी जो क्या बोलते हैं ट्रेनिंग भी हैम्पर हो रही है, तो ये सारा सीन हो रहा है। लेकिन हमारे गवर्नमेंट ऑफिशियल या फिर गवर्नमेंट ऑफिस के चक्कर में या फिर कोई असिस्टेंस ना मिलने की वजह से या फिर AIFF की ओर से कोई वो रिकमेंडेशन लेटर भी नहीं मिल रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, कोई रिप्लाई नहीं आ रहा है, तो प्लीज गाइज मैं सभी indian football फैन से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने सोशल मीडिया के ऊपर इस बात को जितना जल्दी या फिर जो भी हमारे जो प्रेसिडेंट है या फिर AIFF के सेक्रेटरी है वहां तक पहुंचे। और जो हम सबका भी सपना है और वो खुद का उनका भी सपना है सेक्रेटरी और प्रेसिडेंट का भी कि भाई बाहर के जो प्लेयर्स है इंडियन ओरिजिन वो इंडिया में आके इंडिया को रिप्रेजेंट करें। लेकिन जब कोई बंदा करने के लिए तैयार है तब आपको उस तरह की असिस्टेंस भी देनी पड़ेगी, क्योंकि अगर ये एग्जाम्पल एक आप सेट करते हो Triman ranvir का, तो भाई जो दूसरे बाहर के जो इंडियन ओरिजिन है वो भी देखेंगे कि हाँ भाई ये मुमकिन है, क्योंकि वो सब भी कहीं ना कहीं इसीलिए भाई इंडियन सिटीजनशिप के लिए अप्लाई नहीं करती, क्योंकि उनको भी पता है कि भाई वो मतलब कितना लंबा प्रोसेस है और सही से असिस्टेंस नहीं मिलता और क्यों हम अपना जो वैल्यूएबल ईयर्स है वो इसमें वेस्ट कर दे, जबकि उनकी सही अभी इस एज पे उनको जितना ज़्यादा हो वो फुटबॉल खेलना चाहिए, लेकिन वो ऑफिस के चक्कर काट रहे हैं। तो डेफिनेटली कोई भी बंदा फिर नहीं चाहेगा कि भाई इस तरह से हो। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे AIFF को इस मैटर को सीरियसली लेना चाहिए और इसको प्रॉपर एक आप बोल सकते हैं कि असिस्टेंस देना चाहिए कि भाई आप यहाँ से इस प्रोसेस के थ्रू जाइए। एंड let's hope, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि AIFF के प्रेसिडेंट एंड सेक्रेटरी को इस मैटर में जितना जल्दी हो सके आप अपनी असिस्टेंस जरूर दीजिए। एंड आप भी गाइस इसको जरूर जितना जल्दी हो सके उतना आप Twitter या फिर सोशल मीडिया के द्वारा इसको फैलाइए। That's it from my side guys, this this is the one of the sad realities जो शेयर करनी जरूरी थी गाइज, क्योंकि हम सब अच्छी अच्छी बातें ही बोल नहीं सकते गाइज, जो रियलिटी है वो भी हमें यहाँ पे रखनी पड़ती है। तो that's it from my side guys, thank you very much for watching this video. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो please guys don't forget to like share subscribe curious Harry. जय हिंद, जय भारत।